अभी ये जो BGMI game के आप ग्राफिक्स देख रहे हैं ये है फोर के ग्राफिक्स, साठ एफ पी एस से भी ज्यादा का मुझे फ्रेम रेट मिल रहा है। और आप देख सकते हैं भाई यार ऐसा लग रहा है कि मैं मोबाइल में नहीं पीसी में गेम खेल रहा हूं, या फिर ऐसा लग रहा है कि भाई पीसी वाली पबजी मेरे मोबाइल में चल रही है। आप देख सकते हैं हर एक डिटेल बिल्कुल क्लियर है, साफ दिख रहा है और कमाल के ग्राफिक्स है, कलरफुल ग्राफिक्स है, शैडो क्वालिटी कमाल की है। और अगर मैं यहाँ पर थोड़ा डिटेल में जाकर अगर मैं बताऊंगा तो आप देख सकते हैं जब यहाँ पर मैं लॉबी में था तो लॉबी मतलब जब हम स्पॉन आइलैंड पे थे तो कुछ इस तरह का ये व्यू दिख रहा था। और जब मैंने जंप किया तो जंप करने पे भाई साहब क्या मेरे को मतलब भाई क्या ग्राफिक्स है, आप देख सकते हैं। मतलब मैं जंप कर रहा हूं, जो क्लाउड है, जो रिफ्लेक्शन फ्लेयर लाइट है, सब कुछ बहुत ही क्लियर दिख रही है। मेरा जेटपैक भी सही लग रहा है। और इसके बाद अगर मैं यहां पर डाउन करूंगा, नीचे उतरूंगा, तो यहां पर आप देख सकते हैं जो समंदर की लहरें हैं ना वो भी हमें काफी क्लियर दिख रही है ऊपर से ही। तो चलिए मैं आपको थोड़ा क्लोज से जो है वो दिखा देता हूं। तो यहाँ पर गन वगैरह मैंने लेकर रखी है और अब आप यहाँ पर थोड़ी सी डिटेल पर ध्यान दीजिएगा। जो टेक्सचर है, जो शैडो है, जो डिटेलिंग है, जो रेंडरिंग यहाँ पर सब कुछ होके रखा है ना भाई, क्या लग रहा है, लग रहा है ना कैसा कि भाई हम पीसी की गेम खेल रहे हैं। मैं आपको समंदर के किनारे लेकर जा रहा हूं, आप देख सकते हैं लहरें जो है वो बिल्कुल सामने की तरफ आ रही है। मतलब ऐसा तो यार मैंने कभी नहीं देखा था, मतलब लहरें आ रही है, लहरें आ रही है। और साउंड इफेक्ट भी बहुत ही कमाल की है। मैं अभी आपको साउंड सुना नहीं रहा हूं, बट साउंड सही में यार बहुत ही कमाल का है। थोड़ी और डिटेल में मैं आपको लेकर जाऊंगा। यहाँ पर घर वगैरह देखो, टेक्सचर देखो भाई बहुत ही अच्छे हैं वगैरह वगैरह के साथ अगर मैं सांप बनने की कोशिश करूं तो यहाँ पर ग्रास अगर आप देखोगे बहुत ही अच्छी कलरफुल ग्रास है और सही में बहुत अच्छी डिटेलिंग मेरे को यहाँ पर देखने को मिलती है। यहाँ पर अगर मैं व्हीकल लेके दौड़ता हूँ, चलो छोड़ो व्हीकल नहीं लूंगा मैं, हवा में उड़ना है मेरे को, ठीक है। तो हम यहाँ पर हवा में उड़ रहे हैं, ठीक है। और आप देख सकते हैं ऊपर से कुछ इस तरह का रेंडरिंग होता है। मैं ये इसलिए तुमको दिखा रहा हूँ कि रेंडरिंग का जो प्रोसेस है वो कितना फास्ट हो रहा है यहाँ पर। तो आप देखो मैं ऊपर से उड़ रहा हूँ और नीचे भाई जो डिटेलिंग है वो अच्छी दिख रही है। और मैं देख रहा हूँ कि गाड़ी कहीं पर मिल जाए, बट यहाँ पर भी आप देखोगे तो रिफ्लेक्शन इफेक्ट जो है वो काफी अच्छी है। तो चलिए अब मैं आपको कार भी चलाकर दिखा देता हूँ, यानी कि हम यहाँ पर एक व्हीकल भी दौड़ाएंगे, देखेंगे कि भाई यहाँ पर कितना फास्ट हम व्हीकल दौड़ाते हैं, रेंडरिंग होता है, लैग होता है या नहीं होता है। तो यहाँ पर आप देख लो, मैंने यहाँ पर मतलब भाई एकदम तेजी से भाग रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई लैग नहीं, कोई फ्रेम ड्रॉप नहीं, आपके सामने है देख, ठीक है। और सारी चीजें फोर के में दिख रही है, डिटेल्ड बहुत ही अच्छी है। अच्छा कुछ लोग कहेंगे यार कि बंदे आते तब लैग करते, चलो मैं बंदों में ही घुस जाता हूं, ठीक है, मरूंगा नहीं, बस खाली एक चक्कर लगा के आ जाऊंगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं मेरे को फायर आ रहा है, सामने बंदे और मेरे पे फायर भी हो रहा है, मैं यहां से जान बचा के भाग रहा हूं, ठीक है। और आप देख सकते हैं मैं बिल्कुल स्पीड में भाग रहा हूं, और कोई फ्रेम ड्रॉप नहीं है, ना ही कोई लैग है। अब बंदे मेरे को पता है मेरे पीछे आएंगे, मैं तो भाई कूद रहा हूँ यहाँ पे, भाग रहा हूँ यहाँ से जान बचा के, ठीक है। अच्छा एक और चीज़ देखो, मैं पानी के अंदर हूँ तो पानी की जो डिटेलिंग है वो भी काफ़ी अच्छी है, यहाँ पर रिफ्लेक्शन काफ़ी अच्छा है। और यहाँ से मैं थोड़ा सा जान बचा के भाग लेता हूँ, पहले छुप जाता हूँ, नहीं तो मुझे बंदे मार देंगे, ठीक है, क्योंकि मुझे वीडियो भी रिकॉर्ड करना है और मैं खेल नहीं पा रहा हूँ प्रॉपर यहाँ पे। तो कुछ इस तरह का यहाँ पर ग्राफिक्स है, फोर के ग्राफिक्स है, साउंड क्वालिटी बहुत ही कमाल की है, शैडो इफेक्ट बहुत अच्छी है, डिटेलिंग बहुत अच्छी है, शार्पनेस है, कलरफुल है, सब कुछ है। और ये सारी चीजें आपको भी गेम में मिल सकती है, बस आपको ये वीडियो पूरा देखना है। मगर एक बात मैं आपसे बिल्कुल क्लियर करना चाहूंगा, देखो यार वीडियो पसंद आया ना, ग्राफिक्स अच्छे लगे ना, भाई वीडियो को लाइक कर दो, और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो अगर आप आगे भी देखना चाहते हैं तो सिंपल चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए पहले तो मैं आपको बता दूं कि इस तरह के ग्राफिक्स अगर आपके पास एक अच्छा खासा महंगा फोन है तो आप भी ट्राई कर सकते हैं। ये ग्राफिक्स आपको अल्ट्रा एचडी में मिलेंगे। तो यहाँ पर आपको मैं मेरे ग्राफिक्स के सेटिंग दिखा देता हूँ, आप देख सकते हैं ये रहे वो सारे ग्राफिक्स के सेटिंग। मगर एक बात मैं आपको बिल्कुल क्लियर कर देना चाहूँगा यहाँ पर कि अगर आप इन सेटिंग को रखते भी है ना, तब भी मैंने जो आपको ग्राफिक सेटिंग दिखाई ना वो आपको देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। उस तरह के ग्राफिक सेटिंग आपको नहीं मिलेंगे, उसके लिए आपको थोड़ा सा जुगाड़ लगाना पड़ेगा। अगर आपको ऐसे ग्राफिक्स चाहिए, एकदम फ्रेम ड्रॉप नहीं होनी चाहिए, मतलब कुछ लैग नहीं होना चाहिए, सब स्मूथ चलना चाहिए, तो आपको एक जुगाड़ लगाना ही पड़ेगा। तो क्या है जुगाड़? तो सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर से इस ऐप को इंस्टॉल करना होगा। वैसे इस ऐप की लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से भी आप इस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। बट ऐप को इंस्टॉल करने के बाद इसका सेटअप काफी ज्यादा जरूरी है, वो आप पहले देख लीजिए। अब देखिए गेम को इंस्टॉल करके देखेंगे तो यहां पर आपको कई सारे BGMI के या फिर पबजी के वर्जन देखने को मिलेंगे, जैसे कि ग्लोबल है, BGMI है, चाइना है, Korea, Taiwan, Vietnam, lite, global beta. फिलहाल अभी हम बात कर रहे हैं BGMI के बारे में, तो सिंपल बस आपको BGMI पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कई सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है resolution का। तो यहाँ पर वैसे ये डिफॉल्ट है, बट आप इसे बढ़ाना चाहे तो बढ़ा सकते हैं, बट मैं आपसे कहूँगा कि आपकी स्मार्टफोन की जो डिस्प्ले है ना उसके हिसाब से डिफॉल्ट ही आप रहने दें। और अब बात करें अगर ग्राफिक्स के बारे में, तो देखिए ग्राफिक्स में यहाँ पर अगर आप बिल्कुल हाई ग्राफिक्स चाहते हैं, जैसे भी मैंने आपको बताया, तो वैसे ग्राफिक्स के लिए सिंपल आपको अल्ट्रा पे क्लिक करना है और फ्रेम रेट भी आपको जो है अच्छा मिले तो यहां पर आपको जो है ना नब्बे एफ पी एस पर आप जा सकते हैं, बट मैं आपको कहूंगा कि आप साठ एफ पी एस ही सिलेक्ट करें। नब्बे एफ पी एस पर ट्राई करके देखो, अगर चल गया, स्मूथ चलता है तो अच्छी बात है, नहीं चलता है तो आप साठ एफ पी एस को सिलेक्ट कर लेना। इसके बाद है यहां पर Anti-aliasing, तो इसे जो डिसेबल है तो इसे आप टू एक्स कर दें, ठीक है। स्टाइल जो है यहां पर क्लासिक है तो इसे आप कलरफुल कर दें। रेंडरिंग क्वालिटी जो है लो है तो इसे आप मीडियम कर दें। शैडो अगर आप रखना चाहते हैं तो, अगर नहीं रखना चाहते तो इसे डिसेबल रखें, अगर आप रखना चाहते हैं तो आप मीडियम क्वालिटी पे ही इसे रखें।
शैडो डिस्टेंस ये आपको लो ही रखना है, मूविंग शैडो आपको डिसेबल रखना है। टेक्सचर क्वालिटी जो है वो आप यहाँ पर बढ़ा सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा टेक्सचर चाहिए तो आप यहाँ पर इसे अल्ट्रा भी कर सकते हैं, बट मैं कहूँगा कि आपको इसे मीडियम ही रखना है। इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ और ऑप्शन देखने को मिलेंगे, बट ये सारे डिफॉल्ट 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 है, इन्हें डिफॉल्ट ही रहने दें। बट अगर आपको लग रहा है कि यार गेम खेलने पर गेम कुछ ज़्यादा ही लैग कर रही है तो यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिलेंगे जी पी यू ऑप्टिमाइजेशन के नाम से, तो आपको इसे इनेबल कर देना है ताकि गेम जो है वो ज़्यादा लैग ना करे। और यहाँ पर आपको ग्राफिक्स ए पी आई भी देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर आप ओपन जी एल का भी यूज़ कर सकते हैं, वुल्कन का भी यूज़ कर सकते हैं, बट ओपन जी एल जो है वो काफ़ी पावरफुल आता है, तो आपको ओपन जी एल का ही यूज़ करना है। साउंड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा मैटर करती है, तो यहाँ पर आप साउंड क्वालिटी को अल्ट्रा कर दे ताकि दूर से भी आपको जो है वो बंदा दिखाई दे, सॉरी सुनाई दे। इसके बाद है वाटर रिफ्लेक्शन। देखो अब ये है थोड़ा सा बैटरी खाएगा, बट अगर आप इसे रखना चाहते हैं तो आप इसे इनेबल कर सकते हैं और डिसेबल करना चाहते हैं डिसेबल कर सकते हैं। अच्छा, इसके बाद है सेव कंट्रोल्स। जो भी आपके गेम के कंट्रोल्स है, जो भी you I button है वो सेम के सेम रहना चाहिए, तो इसे आप इनेबल कर दें। इसके बाद बस आपको Accept पे क्लिक करना है, ओके करना है। ओके करने के बाद सबसे बड़ी यहां पर दिक्कत आएगी उन लोगों को जिनके स्मार्टफोन एंड्रॉइड चौदह और पंद्रह पर अपडेट है, उन लोगों के लिए ये ऐप काम नहीं करेगी, क्योंकि यहां पर आपको यूज this folder पे टैप करने पर ये काम नहीं करेगा। ऐसे बताएगा कि भाई ये प्रोटेक्ट है, ये अभी ओपन नहीं कर पाएंगे आप। तो देखो अगर आपका एंड्रॉइड चौदह या फिर पंद्रह है तो आप इस ऐप को यूज़ नहीं कर पाएंगे, मगर आपका एंड्रॉइड थर्टीन है, ट्वेल्व है, इलेवन है, तो भाई आप इस ऐप को तुरंत ही यूज़ करेंगे। बस आपको यहाँ पर टैप करना है, टैप करने के बाद सीधा आपको अलाउ करना है, अलाउ करने के बाद गेम लॉन्च करनी है और गेम स्टार्ट हो जाएगी।